Dear students, welcome in my YouTube channel where you learn at your speed and easy way with me. Dear students, today we learn about double actions in future, यानी भविष्य में होने वाले दो कार्यों के बारे में जिनको हम एक सेंटेंस में ट्रांसलेट करना सीखेंगे। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर दो सेंटेंस आपके सामने है, पहले आप इन्हें पढ़े और समझें। सूर्य अस्त होने से पहले हम घर पहुंच चुके होंगे। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर सूर्य का अस्त होना कार्य है हो रहा है और घर पर पहुंचेंगे ये एक दूसरा कार्य होगा। उसी प्रकार अध्यापक के पूछने से पहले विद्यार्थी पाठ याद कर चुके होंगे, यानी अध्यापक पूछेंगे और विद्यार्थी याद कर चुके होंगे। डियर स्टूडेंट्स, इस एक वाक्य में दो कार्य हो रहे हैं, लेकिन दोनों ही कार्य आने वाले समय में पूरे होंगे। ऐसी स्थिति में हम इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे ये आज हम जानेंगे। डियर स्टूडेंट्स, वाक्य में दो कार्यों को आइडेंटिफाई करके आपको सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि उन दो कार्यों में पहला कार्य कौन सा कंप्लीट हो रहा है। डियर स्टूडेंट्स, ऐसे दो डबल एक्शंस वाले सेंटेंस में आपको आइडेंटिफाई करना है first complete action, first complete action in future and second complete action in future. Dear students, यदि आप ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आपका ट्रांसलेशन बहुत ही आसान हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, जो फर्स्ट कंप्लीट एक्शंस है उसको आपको यूज करना है फ्यूचर परफेक्ट में। Future Perfect Tense. और जो second complete action in future उस उस कार्य के लिए आपको सिंपल प्रेजेंट टेंस काम में लेना है। डियर स्टूडेंट्स, दोनों ही कार्य भविष्य में होंगे, लेकिन पहले पूर्ण कार्य के लिए आप फ्यूचर परफेक्ट और दूसरे कार्य के लिए आप सिंपल प्रेजेंट काम में लेंगे। दोनों कार्यों के बीच या दोनों सेंटेंस के बीच हम एक कंजक्शन लगाएंगे बिफोर। तो ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया फ्यूचर परफेक्ट टेंस, बिफोर और सिंपल प्रेजेंट टेंस। आइए इनके सेंटेंस स्ट्रक्चर भी हम लिख लें। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर होगा subject plus helping verb will या shall plus have plus verb की थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट।
उसके बाद हम कंजक्शन बिफोर का प्रयोग करेंगे और सिंपल प्रेजेंट टेंस का स्ट्रक्चर सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस और ऑब्जेक्ट। डियर स्टूडेंट्स, दोनों ही सेंटेंस स्ट्रक्चर हमने अलग-अलग टेंस में पढ़ लिया है। यदि आपने दोनों टेंस नहीं सीखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों टेंस के लिंक दिए होंगे, जिस पर आप क्लिक करके दोनों टेंस पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं। आइए हम इस वाक्यों को इस स्ट्रक्चर में कैसे ट्रांसलेट करें। सबसे पहले हमारा सेंटेंस है, सूर्य अस्त होने से पहले हम घर पर पहुंच चुके होंगे। तो यहाँ पर घर पर पहुंचने का कार्य सूर्य अस्त होने से पहले होगा। तो हमारा यहाँ फर्स्ट एक्शन है घर पर पहुंचना। तो फर्स्ट एक्शन को हम लिखेंगे Future Perfect में। We shall have reached home before, और दूसरा कार्य है उसको हम यूज लेंगे सिंपल प्रेजेंट टेंस में, the sun, the sun sets. Clear? अध्यापक के पूछने से पहले विद्यार्थी पाठ याद कर चुके होंगे। इसमें हम पहला कार्य पाठ याद करना हो जाएगा। स्टूडेंट्स विल हैव, याद करना या तो रिमेंबर या learned, learned lesson before the teacher asks. Dear students, इस प्रकार हम दो भविष्य के कार्यों को Future Perfect और सिंपल प्रेजेंट की सहायता से ट्रांसलेट कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आइए कुछ वाक्य और हम ट्रांसलेट करके देखें। कभी-कभी हम बोलते हैं तुम्हारे आने से पहले मैं ये कार्य पूरा कर चुका होऊंगा। तुम्हारे आने से पहले मैं यह कार्य पूरा कर चुका होऊंगा। तो पहले मैं ये कार्य पूरा कर चुका होऊंगा, तो आई शैल हैव कंप्लीटेड यह कार्य, दिस वर्क बिफोर, तुम्हारे आने से पहले, बिफोर यू come. पिताजी के आने से पहले मैं घर पहुंच चुका हूंगा। पिताजी के आने से पहले मैं घर पहुंच चुका होऊंगा। तो यहां पर मेरा घर पहुंचना पहले, तो future perfect, I shall have reached home before father आने से, before father comes. Dear students, इस प्रकार के सेंटेंस स्ट्रक्चर बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, जहां पर ये वाक्य देखकर या तो बिफोर के बाद वाले सेंटेंस की वर्ब पूछ लेते हैं या बिफोर से पहले वाले सेंटेंस की वर्ब पूछ लेते हैं। तो ध्यान रखें, भविष्य के ऐसे कार्य के लिए जहां पर दो कार्य हो रहे हैं तो जो कार्य पहले पूरा होगा उसके लिए हम Future Perfect काम में लेंगे और जो कार्य बाद में पूरा होगा उसके लिए हम simple future sorry simple present tense काम में लेंगे। डियर स्टूडेंट्स, इस प्रकार आपने एक नई चीज सीखी है। यदि अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe this channel and press the bell icon so that you get notification of new videos. Thank you.